Hello my dear friends, welcome back D.K.G Real Point में आप सभी को एक बार फिर वेलकम है, स्वागत है। और आज मैं मैट्रिक यानी 10th क्लास विद्यार्थियों के लिए अंग्रेजी का 25 मोस्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाया हूं, जो कि आपका दोनों इंग्लिश बुक से, ठीक है ना, मेसिबल यानी मिलावटी जुलावटी प्रश्न होंगे। तो चलिए उस एक एक प्रश्न को देखें और समझें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर कमज़ोर विद्यार्थी के पास ये वीडियो जाए और उसकी इंग्लिश प्रिपरेशन अच्छी से हो, ठीक है ना। पहला question, Archie Hodgson's was, Archie Hodgson's has written, written, Archie Hodgson's has written, माने आर्ची हॉडसन इसमें से कौन से चैप्टर लिखे हैं, तो लिखे हैं द पेस फॉर लिविंग, यानी सी आंसर होगा द पेस फॉर लिविंग जो है आर्ची हॉडसन के द्वारा लिखा गया। अगला question, in the pace for living the author saw a, pace for living में जो है ना ऑथर लेखक साव माने देखता है, क्या देखता है, एक प्ले करते, एक रोल करते हुए, अपने किरदार करते हुए देखता है, यानी सी आंसर होगा, ठीक है ना, play. Me and ecology bit has been authorise by, ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो इसको बताना है, तो ये भी लिखा है जॉन लेक्सवे के द्वारा ये लिखा गया है me and ecology bit. Which one is not one of slogan in me and ecology bit, ecology bit के लिए इसमें कौन सा स्लोगन, स्लोगन्स मन इसमें से कौन सा नारा दिया गया था, तो पेड़ बचाओ, सेव ट्री, यानी बी आंसर होगा, सेव ट्री यानी पेड़ बचाओ, ये स्लोगन था, ठीक है ना, मी एंड इकोलॉजी बीट का। In the story written Mahadevi Verma Gillu was a dash, जो महादेवी वर्मा के जो चैप्टर लिखा गया है गिल्लू, उसमें गिल्लू क्या है, तो ये है स्क्वायरल, एक गिलहरी है, गिलहरी है, ठीक है ना। महादेवी वर्मा वाज बेसिकल, माने महादेवी वर्मा बुनियादी रूप से क्या थी, तो ये याद रखिए पोएटेस्ट थी, यानी कवित्री थी। According to essay what is the wrong with Indian film, the average American film, American film is an, तो ये क्या है, तो याद रखिएगा कहानी के अनुसार what is the wrong with Indian film, the average American film is a क्या है, तो एक मॉडल, बैड मॉडल है, क्या है जी, एक बैड मॉडल है, यानी ये आंसर होगा बैड, बैड मॉडल, आप याद रखिएगा।
Aung San Suu Kyi was born in, Aung San Suu Kyi का जन्म हुआ था, आज कौन सा कंट्री में बताना है, कौन सा कंट्री में जन्म हुआ था, तो याद रखिएगा रंगून, रंगून जो कि रंगून जो कि आपका म्यांमार कंट्री में पड़ता है, रंगून वहाँ का कैपिटल है यानी राजधानी है मित्रों, ये आप याद रखिएगा, ध्यान पर रखिएगा इस बात को। Aung San Suu Kyi won the Nobel Prize in the field of, यानी किस क्षेत्र में, किस क्षेत्र में आंग सान सू की को नोबेल प्राइज दिया गया था, क्षेत्र का नाम बताना है। तो याद रखिए आंग सान सू की को पीस यानी शांति के क्षेत्र में नोबेल प्राइज दिया गया था। शांति का इंग्लिश होता है पीस, यानी पीस मतलब शांति के क्षेत्र में उनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। Toni Morrison receive the Nobel Prize in, Toni Morrison जो नोबेल प्राइज प्राप्त किए हैं वो टाइम बताना है कि वो किस टाइम में नोबेल प्राइज प्राप्त किए हैं। आपके पास चार टाइम दिया है, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरानवे में है ना ये नोबेल प्राइज प्राप्त किए थे। और भी क्या चीज़ के क्षेत्र में, तो ये किए थे लिटरेचर के क्षेत्र में, ये साहित्य के क्षेत्र में किए थे, लिटरेचर के क्षेत्र में किए थे, याद रखिएगा लिटरेचर के क्षेत्र में किए थे। कौन लिटरेचर के क्षेत्र में किए थे भाई? टोनी मॉरिसन्स। और आंग सान सू की कोची के लिए में की थी, तो पीस के में की थी, पीस मतलब शांति के क्षेत्र में की थी, ठीक है ना। इनका प्राइज कब दिया गया था, तो इनका प्राइज उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया गया था। और टोनी मॉरिसन को कब दिया गया था, तो ये उन्नीस सौ तिरानवे में, जो कि आपका डी आंसर होगा, ठीक है ना। डाउट क्लियर, आगे चले। Once upon a time there was an old man and blind wise man has been taken from, ये कहाँ से लिया गया है? वंस अपॉन ए टाइम, जिसमें एक बुढ़ी औरत एक कथी होती है, तो ये तो खुद आप समझ सकते हैं कि once upon time, once upon time से ही लिया गया है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखें, Who has written the unity Indian cultural, unity of Indian cultural के लेखक कौन है, तो हुमायूं कबीर है। हुमायूं कबीर जो है इंडियन कल्चरल सिविलाइजेशन के लेखक हैं दोस्तों, याद रखिएगा। According, according to writer of the unity of the Indian cultural were dash regarded as the earliest invaders of the land. सबसे पहला जो आए थे आक्रमणकारी वो कौन थे, तो आर्यन थे, आर्यन थे, ठीक है ना। ये आपका यूनिटी कल्चरल से लिया गया है। सबसे पहले अर्लीस्ट मतलब इन्वेडर्स माने आक्रमणकारी जो थे वो आर्यन थे, आर्यन आप याद रखिएगा, आर्यन जो कि ये आंसर होगा। The story written by the Leo Tolstoy का कौन सा टोलस्टॉय जो हमारे जो ऑथर हैं, लेखक हैं, इस कौन चैप्टर का लेखक है, तो इस चैप्टर का नाम बताना है। इस चैप्टर का आपका नाम है little girl, little girl wiser than man, यानी बी आंसर होगा आपका, ठीक है ना। Little girl wiser than man यानी बी आंसर होगा, याद रखिएगा, जिसके ऑथर हैं Leo Tolstoy.
Leo Tolstoy, Leo, Leo Tolstoy story is about कौची की कहानी है? तो टू गर्ल की है, दो लड़की की कहानी है। God made the country has been composed by, ये किसके द्वारा लिखा गया है गॉड मेड द कंट्री, ठीक है ना। तो याद रखिएगा ये आपका विलियम कॉपर जो है, इनके ऑथर लेखक विलियम कॉपर के द्वारा लिखा गया है गॉड मेड द कंट्री और man and man made the town, ठीक है ना। According to poem God made the country and man, man made dash, तो याद रखिएगा भगवान ने, भगवान ने देश बनाया और आदमी ने, आदमी क्या बनाया भाई, तो आदमी ने टाउन बनाया, यानी सी आंसर होगा, ठीक है ना। A poem written is the 14 lines is called, <coughs> यानी 14 लाइन को जो पोएम लिखाता है ना, वो 14 लाइन को पोएम को क्या कहा जाता है, तो याद रखिएगा 14 लाइन को पोएम जब भी पूछे तो उसे हम सोनेट कहते हैं, यानी सी आंसर होगा सोनेट। क्या कहते हैं उसके मित्रों, तो सोनेट कहते हैं, यानी सी आंसर होगा sonnet. According to poet ode on saluted happy man certified with, ठीक है ना, कवि के अनुसार ओड एंड सल्यूटेड चैप्टर में एक ह-, एक, एक खुश व्यक्ति किसके साथ संतुष्ट रहता है, तो ये, तो इसका आंसर होगा a few acres of inherited land. अपने जमीन के साथ, वो अपने भूमि के साथ वो क्या रहता है, हैप्पी रहता है, खुश रहता है, सर्टिफाइड रहता है, संतुष्ट रहता है, ठीक है ना। तो एक होगा इसका आंसर होगा a few acres of the in of inherited land, ठीक है ना, यानी ये आंसर होगा। The sleeping porters carriage load of, माने जो स्लीपिंग पोर्टर्स है यानी कुल्ली, वो अपने कैरेज करता है, ढोता है कितने किलो का, तो याद रखिएगा 25 किलो यानी 25 किलो अपने पीठ पर ढोता है, ठीक है ना। इसे पूछ रहा है कैरेज मतलब ढोता है, कितने केजी तक ढोता है मित्रों, तो 25 केजी ढोता है। Burn polythene has burn polythene bags exudes, माने क्या है, कैसा स्मेल देता है, ठीक है ना। एक्सयूड्स कैसा स्मेल देता है, याद रखिएगा पंजेंट स्मेल देता है, पन पंजेंट, पंजेंट स्मेल देता है, ठीक है ना, पंजेंट स्मेल देता है।
विद्यापति बिलोंग टू, तो विद्यापति कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं? तो याद रखिएगा मधुबनी डिस्ट्रिक्ट जो कि आपका बिहार में है, वहीं से बिलोंग करते हैं, माने वहाँ का निवासी थे विद्यापति, जो राधा कृष्ण का स्टोरी लिखे हैं। Elegy has been written by, elegy किनके द्वारा लिखा गया है? तो एलर्जी याद रखिएगा एसपी सिंह के द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा लिखा गया जी? एसपी सिंह के द्वारा लिखा गया है एलर्जी। एसपी सिंह, एसपी सिंह यानी सी आंसर होगा, एसपी सिंह के द्वारा लिखा गया है, ठीक है ना। एलर्जी को लिखने वाले एसपी सिंह हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही question. Thank you for watching this video, share and subscribe. Have a nice day.